मैं डॉक्टर भामा अग्रवाल आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ।
आज की कक्षा में आपका पुनः स्वागत है। आइए बच्चों, आज हम शिवराज भूषण के पद संख्या सात व आठ का अध्ययन करें। पद संख्या सात, ताते सिरजा बिरद भो शोभित सिंह प्रमाण, रणभू शिला सुभोशिला आयुष्मान खुमान। प्रस्तुत दोहा हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक मध्यकालीन हिंदी कविता में संकलित है। इसके रचयिता रीतिकालीन वीर रस के कवि भूषण हैं। संदर्भ, यहाँ कविवर शिवाजी महाराज को सरजा, भोसिला और खुमान की उपाधि किस प्रकार से प्राप्त हुई, उसका बड़ा भावपूर्ण और कारण के साथ चित्रण करते हुए कहते हैं कि व्याख्या। आइए बच्चों, व्याख्या से पूर्व हम शब्दों के अर्थ जान लें। ताते इसी कारण से, सिरजा सरजा अर्थात सिंह, वन का राजा शेर, विरद यश गौरव, भो बन गया प्राप्त हो गया, शोभित शोभा पाता है, सुंदर लगता है, शोभायमान होता है। सिंह शेर केसरी, प्रमाण प्रमाणित हो चुका है जो कि रण युद्ध, भू भूमि, शिला चट्टान पर्वत, सु के समान, भोसिला पृथ्वी की चट्टान, आयुष्मान चिरंजीवी जिसको लंबी आयु प्राप्त होनी चाहिए या हुई है उसे हम आयुष्मान कहते हैं। खुमान बहुत बहादुर, लंबी आयु वाला अत्यंत साहसी व्यक्ति को खुमान की उपाधि प्राप्त होती है। व्याख्या, यहाँ कविवर भूषण शिवाजी महाराज की प्रशंसा करते हुए कहते हैं कि उनको उनके कार्यों के कारण, उनके व्यवहार के कारण, उनके आचरण के कारण अनेक उपाधियां प्राप्त हुई और उनका यश दूर दूर तक फैला। उन्हीं कुछ उपाधियों का जिक्र करते हुए कहते हैं कि शिवाजी महाराज अत्यंत साहसी थे, निडर थे, तेजस्वी थे, ओजस्वी थे और आत्मविश्वासी थे।
उनका आत्मविश्वास और साहस ठीक उसी प्रकार उनमें कूट कूट कर भरा हुआ था, जैसे जंगल का राजा शेर जंगल में निडर होकर पूरे आत्मसम्मान और साहस के साथ यहाँ वहाँ विचरण करता है, घूमता है। ठीक उसी प्रकार शिवाजी महाराज भी इस पृथ्वी पर अपना सम्मान निर्मित कर पाए, स्थापित कर पाए और प्राप्त कर पाए। उनका रणकौशल, युद्ध भूमि में उनका आत्मविश्वास इतना अधिक था कि उनका शत्रु पक्ष भी उन्हें कहता था कि शिवाजी युद्ध भूमि में ठीक उसी प्रकार स्थिर हो जाते हैं, डट जाते हैं, जैसे कोई चट्टान स्थिर हो, जैसे कोई पर्वत अपने स्थान पर बना रहे। इसीलिए उन्हें पृथ्वी पर चट्टान के समान स्थिर होने की उपाधि भोसिला के रूप में प्राप्त हुई और उनके शत्रु पक्ष के राजा भी उनकी वीरता और उनकी लंबी आयु के कारण उन्हें खुमान की उपाधि से सुशोभित करते थे। अर्थात कवि के कहने का भाव यह है कि शिवाजी के चरित्र में सिंह के समान आत्मविश्वास और निडरता थी, चट्टान की भांति दृढ़ता और स्थिरता थी और वह वीरता और साहस का पर्याय बनकर लंबी आयु तक इस पृथ्वी पर सम्मान प्राप्त करते रहे। भावार्थ, कवि के कहने का भाव यह है कि शिवाजी अपने महान गुणों के कारण ही जन जन में लोकप्रिय हुए और सारा संसार उनके यश का गुणगान करने लगा। विशेष शिवाजी को सरजा, भोसिला, आयुष्मान, खुमान की उपाधियां कैसे अर्जित हुई, उनका भावपूर्ण चित्रण किया गया है। शुद्ध साहित्यिक ब्रज भाषा का प्रयोग है, वीर रस है, ओज गुण है। यहाँ अनुप्रास, स्मरण, रणभूशिला रूपक, सु उपमा, उल्लेख आदि अलंकारों का सुंदर प्रयोग हुआ है। दोहा छंद है, संगीतात्मकता और गेय शैली है, बिंबात्मक शब्दावली का प्रयोग हुआ है। दोहा संख्या आठ, भूषण भनीता के भयो, भुव भूषण नृप साही, रातों दिन संकित रहे, साही सबे जग माही। प्रसंग, प्रस्तुत दोहा, हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक मध्यकालीन हिंदी कविता में संकलित शिवराज भूषण के दोहों से लिया गया है। इसे रीतिकालीन वीर रस के कवि भूषण ने रचा है। संदर्भ, यहाँ कविवर शिवाजी महाराज के गुण और व्यवहार पर प्रकाश डालते हुए कहते हैं कि व्याख्या। प्यारे बच्चों, व्याख्या से पूर्व हम शब्दों के अर्थ जान लें। भूषण भूषण कवि ने अपने लिए प्रयोग किया है। कवि का नाम भूषण है। भनी माने महसूस करना, वर्णन करना, बताना, प्रकट करना। ताके उसके भयो उत्पन्न हुआ। भुव भुव अर्थात भव भव अर्थात संसार, पृथ्वी। यहाँ भूषण, आभूषण, ताज, नृप राजा, शाही शक्तिशाली राजा, शिवाजी के वंश को शाहजी की उपाधि प्राप्त थी। रातों रात दिन दिन में शंकित डरे हुए, भयभीत रही रहते थे शाही पृथ्वी के राजा। सबई सारे के सारे जग दुनिया माही अंदर, संसार के अंदर। व्याख्या, यहाँ कविवर भूषण शिवाजी महाराज के पृथ्वी पर राजा बनने के बाद की स्थिति को प्रकट करते हुए कहते हैं कि जब शिवाजी महाराज पृथ्वी पर राजा के रूप में स्थापित हुए तो वो संपूर्ण पृथ्वी पर आभूषण की भांति सम्मान प्राप्त करने लगे, चमकने लगे। अर्थात पृथ्वी के समस्त राजाओं के सिर के ताज के रूप में प्रमाणित हो गए, स्थिर हो गए। उनकी वीरता, निर्भीकता, निडरता और रण कौशल के कारण पृथ्वी पर जितने भी राजागण थे, वो सबके सब रात दिन अनुचित कार्य करते हुए, अनुचित व्यवहार करते हुए डरते थे कि शिवाजी महाराज को जब पता चलेगा तो वह उनके दंड को कभी भी क्षमा नहीं करेंगे।
अर्थात कविवर भूषण बताते हैं कि शिवाजी महाराज के राजा बनते ही सभी राजाओं ने मर्यादित, संतुलित और जन सहायक आचरण अपनाना आरंभ कर दिया, क्योंकि शिवाजी अनुचित आचरण करने वाले राजा को दंड दिए बिना नहीं रहते थे। भावार्थ, कवि के कहने का भाव यह है कि शिवाजी के राजा बनते ही सारी पृथ्वी के राजाओं ने अपने अपने आचरण को नियंत्रित और मर्यादित करना आरंभ कर दिया, क्योंकि शिवाजी संपूर्ण पृथ्वी पर मर्यादा, अनुशासन, जन जन के सहायक बनकर उभरे थे। विशेष, यहाँ शिवाजी की वीरता और उनके प्रजापालक रूप का चित्रण किया गया है। शुद्ध साहित्यिक ब्रज भाषा का प्रयोग है। लक्षणा शब्द शक्ति है, वीर रस है, ओज गुण है। यहाँ अनुप्रास, रूपक, रातौ दिन के लिए पदमैत्री, भूषण, दो जगह दोनों अलग अलग अर्थ, यमक आदि अलंकारों का सुंदर सटीक प्रयोग हुआ है। दोहा छंद का प्रयोग है। संगीतात्मकता और गेय शैली बनी हुई है। यहाँ बिंबात्मक शब्दावली का प्रयोग है। आज की कक्षा में प्यारे बच्चों इतना ही। अगली कक्षा में फिर भेंट होगी। आशा है पढ़ा गया विषय आपको सरलता से, सहजता से अवश्य समझ आ गया होगा। अपने भाव व विचार कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। आपका दिन और जीवन मंगलमय हो, इसी शुभकामना के साथ आभार, धन्यवाद।